बहुत सारे स्टूडेंट मेरे को Instagram पे मैसेज कर रहे हैं व्हाट्सएप पर मैसेज कर रहे हैं कि भैया मेरी दो सब्जेक्ट के अंदर कंपार्टमेंट आ गई, ठीक है, और इस साल Compartment Exam होगा केवल एक, तो मेरे दूसरे सब्जेक्ट में जिसमें कंपार्टमेंट आई है, आरटी लिखा हुआ है, उसका क्या होगा, वो Exam मेरा कब होगा, नेक्स्ट ईयर होगा। अगर नेक्स्ट ईयर होगा तो नेक्स्ट ईयर कब होगा, कंपार्टमेंट वाले बच्चों के साथ या बोर्ड Exam के साथ। तो इस टॉपिक पर मैं वीडियो बना रहा हूँ, आप लोगों की डिमांड थी, ठीक है। सो वीडियो में बने ना एंड तक। अगर पहली बार आ रहे हो चैनल पर तो सब्सक्राइब करो, साथ ही बेल आइकन प्रेस करो एंड वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। देखो सबसे पहली चीज़ तो ये है कि आप क्लास ट्वेल्थ CBSE के अंदर हैं, आपकी मान लो दो सब्जेक्ट में अगर कंपार्टमेंट आई हुई है, ठीक है, दो सब्जेक्ट में कंपार्टमेंट आई हुई है, तो वो एक आपके में एडिशनल सब्जेक्ट जरूर होगा। अगर दो सब्जेक्ट में तुम्हारी कंपार्टमेंट आई है, अगर एक सब्जेक्ट में केवल कंपार्टमेंट आई तो एक का तो हो ही जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। एडिशनल सब्जेक्ट है अगर आपका और एक में कंपार्टमेंट आई तो चल जाता है। अगर आपका एडिशनल सब्जेक्ट है, दो में कंपार्टमेंट आई है आपकी, तो इस साल जो अभी Compartment Exam होने वाला है सत्रह जुलाई को, सिर्फ आप एक सब्जेक्ट का Compartment Exam दे सकते हो, जो सा भी आपने चूज किया हो। दोनों सब्जेक्ट का इसी साल आपका Compartment Exam नहीं होता है, क्योंकि CBSE एक ही बार Compartment Exam कराता है ट्वेल्थ वालों का, ध्यान रखो इस बात को। दूसरा सब्जेक्ट रह गया, उसका क्या होगा? देखो पहली चीज़ तो ये, अभी जो सत्रह जुलाई को तुम्हारा Compartment Exam होने वाला है, वो Exam देते हैं, आप पास हो जाते हैं एक सब्जेक्ट में, अगर दो में कंपार्टमेंट है एक में पास हो जाते हो, ठीक है, दूसरा सब्जेक्ट एडिशनल सब्जेक्ट होता है तो तुम पास हो जाओगे, ठीक है, पास हो जाओगे, मार्कशीट में कंपार्टमेंट हट जाएगा। बट दूसरे सब्जेक्ट में जिसमें तुम्हारी कंपार्टमेंट आई उसमें आरटी लिखा रहेगा, पास हो जाओगे बस उसमें आरटी लिखा रहेगा, बट तुम वो आरटी हटाना चाह रहे हो, दूसरा सब्जेक्ट भी पास करना चाह रहे हो, उसके लिए क्या कर सकते हो, इस साल तो कुछ नहीं हो सकता, नेक्स्ट ईयर आपको फॉर्म फिल करना पड़ेगा, नेक्स्ट ईयर आप उसका Exam दे सकते हो, इंप्रूवमेंट है कंपार्टमेंट जो भी हो, स्कूल में एक बार बात कर लेना, ठीक है। अच्छा अब प्रॉब्लम ये है भैया नेक्स्ट ईयर दे सकते हैं, वो तो बात समझ में आ गई, but next year board exam होंगे उनके साथ देना है या फिर कंपार्टमेंट वाला Exam होगा नेक्स्ट ईयर उसके साथ देना है। तो देखो मेरे भाई क्लियर मुझे नहीं पता, बट हाँ ऐसा होगा, मैं बताता हूँ, मैंने जितना भी पढ़ा है रिसर्च किया है, नेक्स्ट ईयर जो बोर्ड Exam हो गए ना उनके साथ आपको एक Exam देना पड़ेगा जिसका भी आप देना चाहें, जिसमें आपकी कंपार्टमेंट थी, बोर्ड Exam वालों के साथ आपको देना पड़ेगा Compartment Exam, ठीक है। अगर आप उसमें पास हो जाते हैं then it's okay, वो आपका आरटी हट जाएगा, ठीक है। ध्यान से सुनना, नेक्स्ट ईयर जो बोर्ड Exam होने वाले हैं उनके साथ आप उस सब्जेक्ट का Exam दे सकते हैं जिसमें आपका आरटी या कंपार्टमेंट बचा हुआ है, ठीक है। अब बड़ी चीज़ ये है भैया, उसका मेरे को करना क्या है, फॉर्म वगैरह कैसे क्या फिल करना है। देखो उस चीज़ के रिगार्डिंग आप एक बार स्कूल में कांटेक्ट कर लेना, वो आपका फॉर्म फिल करा देंगे, सारी चीज़ वो करा देंगे, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। इजी स्कूल में स्कूल में बोल देना कि सर मेरे को इस सब्जेक्ट में भी ये कंपार्टमेंट हटाना है, मेरे को क्या करना है, नेक्स्ट ईयर जब भी फॉर्म आए आप मेरे को बता देना, फिल कर देना। स्कूल में बस आपको बोल देना है और टीचर से थोड़ी बातचीत करते रहना पूरी साल जब भी फॉर्म वगैरह है, तो नेक्स्ट ईयर आपका हो जाएगा। अच्छा अब मान लो नेक्स्ट ईयर आपने एक सब्जेक्ट का दिया Compartment Exam बोर्ड Exam वाले बच्चों के साथ, ओके, उसमें भी आप फेल हो गए तो क्या होगा, तो फिर जब नेक्स्ट ईयर कंपार्टमेंट का Exam होगा ना, बोर्ड Exam के बाद कंपार्टमेंट, उसके साथ आप फिर से Exam दे सकते हो उसको, ठीक है, दूसरा मौका भी आपको मिलता है, ठीक है। तो ओवरऑल कहने का मेरा मतलब बस ये है, अगर आपके दो सब्जेक्ट में कंपार्टमेंट आई हुई है तो इस साल आप सिर्फ एक सब्जेक्ट का कंपार्टमेंट दे सकते हैं, उसमें आप पास हो जाते हैं एक में, तो एक में आपका आरटी रिपीट थ्योरी वो लिखा रहेगा, बट आप पास हो जाओगे, ठीक है। अब बट एक सब्जेक्ट में जो आरटी लिखा हुआ है इसको आप हटाना चाह रहे हैं तो उसके लिए आपको क्या करना है, नेक्स्ट ईयर जो बोर्ड एग्जाम होंगे उनके साथ में आपको उस सब्जेक्ट का एग्जाम देना है। अब वो इंप्रूवमेंट हो सकता है, कंपार्टमेंट हो सकता है, जो भी एक बार स्कूल में बात कर लेना, वो आपको फॉर्म फिल करा देंगे, आपको सारी चीज़ बता देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आपका वो आरटी हट जाएगा, आप सभी सब्जेक्ट में पास हो जाएंगे, ठीक है। I hope आपको आपका आंसर मिल गया होगा। बाकी और कुछ डाउट कुछ पूछना हो तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, I will definitely help you. इस वीडियो में इतना ही गाइस, पसंद आई तो लाइक कर देना, एंड पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही बेल आइकन पर कुछ भी प्रॉब्लम हो आप नीचे कमेंट करो, मैं डेफिनेटली आपकी हेल्प करूंगा, उस टॉपिक पर वीडियो बनाऊंगा। चलिए गाइस, मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, till and take care, bye bye.